आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। केंद्र सरकार ने कल किसानों से संबंधित मुद्दों पर इकतालीस किसान संगठनों के प्रतिनिधियों के साथ नईदिल्ली के विज्ञान भवन में सातवें दौर की बातचीत की। बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि सरकार चाहती है कि किसान संगठन तीनों कृषि कानूनों पर खंडवार चर्चा करें, लेकिन इस पर कोई हल नहीं निकल सका क्योंकि किसान संगठन इन तीनों कानूनों को रद्द करने पर अड़े रहे। श्री तोमर ने कहा कि सरकार और किसान संगठनों ने मुद्दे के सौहार्दपूर्ण समाधान के लिए आठ जनवरी यानी शुक्रवार को फिर से बैठक करने का फैसला किया है। बैठक में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल तथा वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश और विभिन्न किसान संगठनों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। बैठक में श्री तोमर ने कहा कि पिछली बैठक में हुई चर्चाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार खुले दिमाग से किसानों के मुद्दों का समाधान निकालने के लिए प्रतिबद्ध है। इससे पहले हुई बैठक में कृषि मंत्री ने किसान नेताओं को आश्वासन दिया था कि सरकार उनके मुद्दों को हल करने के लिए प्रतिबद्ध है। कृषि कानूनों को वापस लेने की किसान संगठनों की मांग पर केंद्रीय मंत्री श्री तोमर ने कहा कि इसे भी एक समिति के पास भेजा जा सकता है, जो किसानों के कल्याण को ध्यान में रखते हुए संवैधानिक वैधता और औचित्य का अध्ययन करेगी। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कोविड नाइन्टीन के टीके के बारे में कांग्रेस की ओर से उठाए गए सवाल की आलोचना की है। एक ट्वीट में श्री जावड़ेकर ने आश्चर्य जताया कि कांग्रेस को इस टीके से क्या समस्या हो सकती है। इससे पहले कुछ कांग्रेस नेताओं ने औषध नियंत्रक द्वारा भारत बायोटेक निर्मित कोवैक्सीन टीके के इस्तेमाल की अनुमति देने पर यह कहते हुए सवाल उठाया था कि इस टीके के मानवीय परीक्षण का तीसरा चरण अभी पूरा नहीं हुआ है। प्रदेश में बाल देखरेख संस्थाओं से बाहर आने वाले और 18 वर्ष पूर्ण कर चुके युवक युवतियों के लिए राज्य सरकार लॉन्च पैड स्कीम शुरू कर रही है। महिला बाल विकास विभाग की इस योजना का उद्देश्य इन युवाओं को एक ऐसा प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराना है जिसके माध्यम से वे अपने शिक्षण और प्रशिक्षण को जारी रखते हुए आत्मनिर्भर हो सकेंगे। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे भोपाल संवाददाता संजीव शर्मा।
लॉन्च पैड स्कीम में प्रदेश के बावन जिलों को पाँच क्लस्टर में बांटा गया है। पाँच संभागीय मुख्यालय इंदौर, सागर, ग्वालियर, जबलपुर तथा भोपाल में प्रारंभ किए जा रहे हैं। मध्यप्रदेश सरकार के इस नवाचार को केंद्र सरकार की स्वीकृति भी प्राप्त हो गई है और इसका क्रियान्वयन चालू वित्तीय वर्ष में ही किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत बाल गृहों के अठारह वर्ष की आयु पूर्ण कर चुके छह से आठ युवाओं के समूह को coffee shop, stationery, photocopy, computer typing, DTP कार्य, नोटरी जैसे काम करने के लिए जिला प्रशासन द्वारा स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। महिला और बाल विकास विभाग द्वारा प्रत्येक लॉन्च पैड की स्थापना के लिए छह लाख रुपए की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। यह लॉन्च पैड अशासकीय संस्थाओं के माध्यम से संचालित होंगे।
छिंदवाड़ा के क्रिकेट कोच असलम खान ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ चलाए जा रहे जन आंदोलन का समर्थन करते हुए लोगों से जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की है।
महामारी से हम लोग गुजर रहे हैं अभी जिस वक्त से, कठिन वक्त से, इस वक्त कोरोना काल में हमें चाहिए कि हम हर वो काम करें जो हमारे सेहत के लिए लाभदायक हो। हम ऐसा कुछ भी ना करें कि जिससे हमारे परिवार को और हमको नुकसान हो। इसमें जो भी गाइडलाइनें हमें सरकार की तरफ से मिल रही हैं उसका हम पूरी तरह पालन करें, मास्क ज़रूर लगाएं, सैनिटाइज़र का उपयोग करें।
इंदौर में कौओं की मौत तथा अन्य जिलों में भी बर्ड फ्लू के मामले मिलने से वहां के पशुपालन विभाग ने सतर्कता बरतने के निर्देश जारी किए हैं। राज्य के पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने अधिकारियों से मुर्गी पालन के फार्म, उसके बिक्री के स्थान और प्रवासी पक्षियों के आश्रय स्थलों पर विशेष निगाह रखने को कहा है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शहडोल जिले में कोरोना टीका लगाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। शासन की गाइडलाइन के अनुसार स्वास्थ्य विभाग के फ्रंटलाइन वर्करों की सूची भारत सरकार के कोविड पोर्टल में अपलोड कर दिया गया है। आयुक्त मनरेगा के निर्देशों की अवहेलना किए जाने पर शिवपुरी विकासखंड की छह ग्राम पंचायतों के सचिव और ग्राम रोजगार सहायकों को कारण बताओ नोटिस दिया गया है। राज्य खाद्य आयोग के सदस्य कल आगरमालवा में विभागीय समीक्षा करेंगे। जिला विकास योजना आगामी एक अप्रैल से क्रियान्वित होगा। रायसेन जिले के नगरों के साथ ग्राम पंचायत स्तर पर भी विकास का प्लान बनाया जाएगा। और पश्चिमी विक्षोभ के कारण आए बादलों के वजह से होशंगाबाद में आज हल्की बूंदाबांदी हुई। पन्ना में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। चलते चलते एक संदेश, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।